गृह निर्माण सहकारी समितियों से वंचित पात्र सदस्यों को दिलाए जाएंगे प्लॉट एवं मकान बनाने के लिए अनुमतियां। इकतीस दिसंबर तक बुलाए गए आवेदन अंतर्विभागीय समन्वय के लिए संभाग आयुक्त त्रिपाठी की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय मॉनिटरिंग कमेटी की बैठक संपन्न। इंदौर जिले में माफियाओं के विरुद्ध प्रभावी कार्रवाई की जा रही है। वहीं दूसरी ओर इंदौर जिले में विभिन्न गृह निर्माण समितियों के ऐसे पात्र सदस्य जिन्हें अभी तक वरीयता सूची में वरिष्ठता के आधार पर प्लॉट नहीं मिले, उन्हें प्लॉट दिलाने की कार्रवाई की जाएगी। इसके साथ ही ऐसे सदस्य जिन्हें पूर्व में प्लॉट आवंटित हो चुके हैं और वो थोड़ी बहुत औपचारिकताओं की कमी के कारण अपने मकान का निर्माण नहीं करा पा रहे हैं, ऐसे सदस्यों की कमियों को दूर कर उन्हें मकान बनाने की अनुमति दिलाई जाएगी। साथ ही ऐसे रजिस्ट्रीधारी जिन्हें अभी तक प्लॉट का कब्जा नहीं मिला है, उन्हें प्लॉट का कब्जा दिलाया जाएगा। इसके अलावा ऐसे गृह निर्माण सहकारी संस्थाएं जिनकी भूमि आवासीय उपयोग के अलावा अन्य प्रयोजन की है और वो आवासीय प्लॉट नहीं दे सकते और उन्हें अपनी भूमि किसी और को विक्रय कर दी है, ऐसी जमीन के संबंध में पात्र सदस्यों को प्रतिफल राशि दिलाई जाएगी। इस दिशा में सभी संबंधित विभागों द्वारा समन्वित प्रयास किए जाएंगे। इस कार्य में गड़बड़ी तथा लापरवाही करने वालों के विरुद्ध सख्त कार्रवाई की जाएगी। ये जानकारी आज यहां संभागायुक्त आकाश त्रिपाठी की अध्यक्षता में संपन्न हुई उच्च स्तरीय मॉनिटरिंग कमेटी की बैठक में दी गई। बैठक में कलेक्टर लोकेश कुमार जाटव, नगर निगम आयुक्त आशीष सिंह, इंदौर विकास प्राधिकरण के मुख्य कार्यपालन अधिकारी विवेक श्रोत्रिय सहित नगर एवं ग्राम निवेश, मध्य प्रदेश विद्युत मंडल, सहकारिता सहित अन्य संबंधित विभागों के अधिकारी मौजूद थे। याद रहे कि संभागायुक्त त्रिपाठी ने गृह निर्माण समितियों के माध्यम से दिए गए प्लॉटों के संबंधित विभिन्न समस्याओं के प्रभावी निराकरण के लिए जिला स्तरीय टास्क फोर्स समिति का गठन किया है। इस समिति के मार्गदर्शन में उन्हें निर्देश देने, समिति द्वारा किए जा रहे कार्यों व उनके द्वारा लिए जा रहे निर्णयों के लिए उच्च स्तरीय मॉनिटरिंग कमेटी का गठन भी किया गया है। इस समिति के अध्यक्ष संभागायुक्त आकाश त्रिपाठी स्वयं हैं। इस मॉनिटरिंग कमेटी की पहली बैठक थी। बैठक में बताया गया कि इंदौर जिले में गृह निर्माण सहकारी समिति के सदस्यों को उनका हक दिलाने के लिए शुद्ध अंतःकरण के साथ विभिन्न विभागों द्वारा समन्वित प्रयास किए जाएंगे। बताया गया कि जिले में गृह निर्माण सहकारी समितियों के संबंध में अभी तक चार सौ पचास से अधिक शिकायतें तथा आवेदन प्राप्त हो चुके हैं। जिले में इकतीस दिसंबर तक कोई भी सदस्य कमिश्नर कार्यालय, कलेक्टर कार्यालय व सहकारिता कार्यालय में अपनी शिकायत तथा आवेदन लिखित रूप से दे सकते हैं। बैठक में संभागायुक्त आकाश त्रिपाठी ने सभी विभागों के अधिकारियों के निर्देश दिए कि अपने अपने हक के लिए इधर उधर भटक रहे गृह निर्माण सहकारी समिति के सदस्यों को उचित न्याय दिलवाएं, वे शुद्ध अंतःकरण के साथ पूरी ईमानदारी से कार्य करें। हक दिलाने के कार्य में गड़बड़ी तथा लापरवाही बरतने वालों के विरुद्ध सख्त कार्रवाई की जाएगी। बैठक में उन्होंने निर्देश दिए कि ऐसी गृह निर्माण सहकारी संस्थाएं जिनकी वरिष्ठता और वरीयता की सूची तैयार नहीं हुई है, उनकी सूची शीघ्र तैयार की जाए। वरीयता एवं वरिष्ठता सूची के आधार पर प्लॉट दिलाने की कार्रवाई की जाए। गृह निर्माण सहकारी समिति के ऐसे सदस्य जिन्हें पूर्व में प्लॉट आवंटित हो चुके हैं और वो कुछ औपचारिकताओं और अनुमतियों के अभाव में मकान निर्माण नहीं करा पा रहे हैं, ऐसे सदस्यों को औपचारिकताएं पूर्ण कर और अनुमतियां दिलाकर भवन निर्माण की अनुमति दिलाई जाए। गृह निर्माण संस्थाओं की ऐसी भूमि जिसका उपयोग आवासीय के अलावा अन्य उपयोग का है, अन्य भूमि अन्य किसी व्यक्ति को बेच दी गई है, ऐसी भूमि के संबंध में कलेक्टर गाइडलाइन तथा बाजार मूल्य का आकलन कर उस राशि का समान वितरण भी सदस्यों के बीच किया जाए। संस्था पदाधिकारी अगर राशि नहीं देंगे तो उनके विरुद्ध सख्त कार्रवाई की जाएगी। ऐसे सदस्य जिनको प्लॉट मिल गए हैं और उस कॉलोनी में विकास नहीं हुआ है, ऐसे प्रकरण के संबंध में संभागायुक्त ने निर्देश दिए कि संबंधित विभाग पदाधिकारियों से उस कॉलोनी में मूलभूत सुविधाओं का विकास करवाएं और भवन निर्माण की अनुमति दिलवाई जाए। विकास नहीं करवाने वाली संस्थाओं के विरुद्ध कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। गृह निर्माण सहकारी संस्थाओं के ऐसे सदस्य जिनके पास रजिस्ट्री तो है परंतु उन्हें अभी तक कब्जा नहीं मिला है, इस प्रकरण में संबंधित सदस्यों को कब्जा दिलाने के निर्देश दिए गए हैं। संभागायुक्त त्रिपाठी ने निर्देश दिया कि इस कार्य में लापरवाही, बेईमानी तथा उदासीनता बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने आमजन के हित में शुद्ध अंतःकरण के साथ विभिन्न विभागों के समन्वित प्रयास के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि इस संबंध में की जा रही कार्रवाई की साप्ताहिक समीक्षा की जाएगी। ज्ञात रहे कि संभागायुक्त आकाश त्रिपाठी द्वारा गृह निर्माण समितियों के माध्यम से दिए गए प्लॉटों से संबंधित विभिन्न समस्याओं के प्रभावी निराकरण के लिए जिला स्तरीय टास्क फोर्स समिति का गठन किया गया है। गठित की गई जिला स्तरीय टास्क फोर्स समिति की अध्यक्षता अपर कलेक्टर इंदौर करेंगे। इस समिति पर मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला पंचायत, अपर आयुक्त नगर निगम, उपायुक्त सहकारिता, उप संचालक नगर एवं ग्राम निवेश, चीफ इंजीनियर इंदौर विकास प्राधिकरण और कार्यपालन यंत्री मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी सदस्य रहेंगे। ये समिति गृह निर्माण समितियों से प्राप्त आवेदन पत्रों का विधि अनुसार अवलोकन एवं परीक्षण करेगी। आवेदन में प्राप्त कमियों की पूर्ति कराएगी। आवश्यकता पड़ने पर संयुक्त दल गठन कर स्थल निरीक्षण प्रतिवेदन प्राप्त करेगी। विभिन्न विभागों से समन्वय कर विधि अनुसार प्रकरणों में पूर्ति कराएगी। समिति द्वारा की गई कार्रवाई का संभागायुक्त इंदौर संभाग को पाक्षिक प्रतिवेदन प्रस्तुत करेगी। संपूर्ण कार्रवाई उपरांत समिति की अनुशंसा सहित प्रकरण पृथक पृथक अंतिम निराकरण हेतु संभाग स्तरीय मॉनिटरिंग कमेटी के समक्ष उपायुक्त राजस्व इंदौर संभाग इंदौर के माध्यम से प्रस्तुत करेगी। संभागायुक्त आकाश त्रिपाठी की अध्यक्षता में गठित उच्च स्तरीय मॉनिटरिंग कमेटी में कलेक्टर एवं जिला दंडाधिकारी, आयुक्त नगर निगम, मुख्य कार्यपालन अधिकारी इंदौर विकास प्राधिकरण, संयुक्त संचालक सहकारिता, संयुक्त संचालक नगर तथा ग्राम निवेश एवं मुख्य अभियंता मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी सदस्य रहेंगे। इंदौर शहर में गृह निर्माण समितियों के माध्यम से आवासीय कॉलोनी का विकास विगत कई दशकों से किया जाता है। इन गृह निर्माण समितियों के द्वारा कई अच्छी कॉलोनियों का विकास कर मूल सदस्यों को वरीयता अनुसार प्लॉट दिए गए, परंतु बहुत सी ऐसी समितियां भी रही जिनके वास्तविक पात्र सदस्यों को या तो प्लॉट नहीं मिल पाया अथवा भवन अनुमति आदि न मिलने के कारण वे कब्जा होने के बाद भी मकान नहीं बना पाए। इन वंचित पात्र सदस्यों को पात्रता अनुसार प्लॉट उपलब्ध कराने व उनको समस्त विहित अनुमतियां दिलाने में सहयोग हेतु एक समन्वित अंतर विभागीय प्रयास की नितांत आवश्यकता को देखते हुए संभागायुक्त त्रिपाठी ने जिला स्तरीय टास्क फोर्स समिति का गठन किया है। ये समिति वंचित पात्र सदस्यों को पात्रता अनुसार प्लॉट उपलब्ध कराने एवं उनको समस्त अनुमतियां दिलाने में सहयोग करेगी एवं इस दिशा में अंतर्विभागीय समन्वय भी करेगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.